क्या आपको पता है सत्तावन साल पहले देश को मिल सकता था पहला CDS, तात्कालिक राजनीतिक हालतों के कारण ऐसा न हो सका। अगर नहीं पता तो इस वीडियो में आप बने रहिए। साथ ही साथ आपको इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि क्या होता है chief of defence staff, CDS की वैधानिक स्थिति और प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, एनएसए या CDS सुरक्षा मामलों में इनमें से किसकी वरिष्ठता होती है, CDS कार्रवाई के लिए सेना को क्यों आदेश नहीं दे सकता है, और साथ ही साथ आपको ये बताएंगे कि विदेशों में CDS की क्या स्थिति है। तो चलिए आइए जानते हैं एक एक करके। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर प्रधानमंत्री मोदी ने लाल किले के प्राचीर से भारत के तीनों सशस्त्र बलों के लिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ को नियुक्त करने की घोषणा की। CDS तीनों सेनाओं के बीच आपसी तालमेल को बेहतर करने का काम करेगा। सेना में इसकी मांग बहुत पहले से की जा रही थी। पंडित नेहरू उन्नीस सौ बासठ के चीन युद्ध से पहले देश में CDS बनाना चाहते थे, पर तात्कालिक रक्षा मंत्री वी के कृष्ण मेनन के विरोध से पीछे हट गए थे। CDS बनाने की सबसे पहले मांग 1999 में हुए कारगिल युद्ध के बाद बनी रिव्यू कमेटी ने किया था, लेकिन सरकारी प्रयास के अभाव में लगभग 20 साल की यह प्रस्ताव ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ था। भारत में CDS का काम चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी यानी कि सीओएससी के चेयरमैन के जिम्मे है। इस पद पर तीनों सेनाओं के प्रमुखों को जो सबसे उनमें वरिष्ठ होता है उसकी नियुक्ति की जाती है। वर्तमान में वायुसेना प्रमुख b s dhanoa इस पद पर का। मोदी सरकार के पहले कार्यकाल में CDS की नियुक्ति को लेकर कार्य शुरू हुआ था, लेकिन कोई फैसला नहीं हो सका। उस समय सरकार ने सेकतकर कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद इस पर फैसला लेने की बात कही थी। चलिए जानते हैं कि क्या होता है chief of defence staff. Chief of defence staff यानी CDS तीनों सेनाओं में सबसे वरिष्ठ होता है। वह रक्षा योजनाओं और प्रबंधन पर सरकार को सलाह देगा। CDS की नियुक्ति के बाद डिफेंस प्लान में तीनों सेनाओं के बीच प्राथमिकता तय करना आसान होगा, जैसे बजट में किस पर ज़्यादा खर्च करना है, किसे उपकरण खरीदना है, इत्यादि इत्यादि। इससे तीनों सेनाओं के बीच तालमेल बेहतर होगा। तीनों सेनाओं की उपयोगिता कहाँ और कैसे करनी है, इस पर भी प्रभावी फैसला लिया जा सकेगा। इसके अलावा CDS, एनएसए और खुफिया प्रमुखों के साथ तालमेल को भी बेहतर ढंग से कार्यान्वित किया जा सकेगा। CDS की नियुक्ति से युद्ध के समय सिंगल पॉइंट आदेश जारी किया जा सकेगा, जिसका मतलब तीनों सेनाओं को एक ही जगह से आदेश जारी होगा, जिससे सेना की रणनीति पहले से अधिक प्रभावशाली हो जाएगी और कोई कन्फ्यूजन की कोई स्थिति नहीं हो पाएगी। इससे काफ़ी हद तक हम अपना नुकसान होने से बचा पाएंगे।
चलिए अब जानते हैं कि CDS की वैधानिक स्थिति और प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं। सर, भारत सरकार और रक्षा मंत्रालय के सामने सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न CDS की वैधानिक स्थिति और प्रोटोकॉल को लेकर था। मौजूद तीनों जनरल चार स्टार और रक्षा सचिव के समकक्ष हैं। ऐसे में CDS को क्या रैंक और प्रोटोकॉल दिया जाए, इसको लेकर कई मतभेद हैं। अभी अमेरिका, चीन, यूनाइटेड किंगडम, जापान के साथ साथ कई और देशों के पास चीफ ऑफ डिफेंस का पद है। राष्ट्रीय सुरक्षा के सभी मामलों से सीमित संसाधनों से साथ निपटने के लिए चीफ ऑफ डिफेंस के पद की जो बहुत ज़रूरत होती थी। चीफ स्टाफ कमेटी में थल सेना, नौसेना और वायुसेना के प्रमुख शामिल होते हैं। कमेटी के सबसे वरिष्ठ सदस्य को इसका चेयरमैन नियुक्त किया जाता है। चलिए अब जानते हैं कि एनएसए या CDS सुरक्षा मामलों में इनमें से किसकी वरिष्ठता होगी। एनएसए एक आईपीएस या आईएफएस अधिकारी होता है, जबकि CDS एक वरिष्ठ सैन्य अधिकारी होता है। देखा जाए तो एनएसए और CDS की भूमिका और जिम्मेदारियाँ लगभग एक समान हैं। ऐसे में देखने वाली बात यह है कि सरकार किसकी वरिष्ठता तय करेगी या दोनों पदों को समान रखा जाएगा। चलिए अब जानते हैं कि राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और भारत के बीच क्या संबंध है। साल उन्नीस में एक टास्क फोर्स की सिफारिश पर वाजपेयी सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा के मुद्दे पर तीन स्तरीय ढांचा तैयार किया था, जिसके अनुसार राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की नियुक्ति प्रधानमंत्री को देश के आंतरिक और बाहरी खतरों से संबंधित सभी मामलों में सलाह देने के लिए की जाती है। इसके अलावा पड़ोसी देशों के साथ सीमा मुद्दों, विदेश की खुफिया एजेंसियों के बीच गुप्त और खुले ऑपरेशन, देश के ऊपर आने वाले किसी भी संभावित खतरे से निपटने की रणनीति बनाने का दायित्व भी एनएसए का ही होता है। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने उन्नीस में भारत में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार का पद सृजित किया। ब्रजेश मिश्रा भारत के पहले सुरक्षा सलाहकार हुए। अगर भारत को किसी देश पर न्यूक्लियर हमला करना हो तो इस स्थिति में प्रधानमंत्री के अलावा एक और सीक्रेट कोड होता है, जो कि देश के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के पास होता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में एनएसए को विदेश नीति को ठीक करने के लिए भी प्रधानमंत्री की तरफ से प्रतिनिधि बनाकर विदेश भेजा जा सकता है। वर्ष 2012 में नरेश चंद्रा कमेटी ने चीफ ऑफ डिफेंस के पद की भूमिका और जिम्मेदारियों का मसौदा तैयार किया था, जिसमें कहा गया था कि CDS प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री के प्रमुख सैन्य सलाहकार होंगे। इसके साथ ही वे किसी भी संयुक्त सेना कार्रवाई की जानकारी प्रधानमंत्री, रक्षा मंत्री और सुरक्षा समिति को देंगे। चलिए अब जानते हैं कि CDS कार्रवाई के लिए सेना को क्यों नहीं दे सकता है आदेश।
CDS किसी भी कार्रवाई के लिए सेना को आदेश नहीं दे सकता है। वह इसके लिए प्रधानमंत्री या रक्षा मंत्री को केवल सलाह दे सकता है। CDS प्रधानमंत्री और सुरक्षा समिति को न्यूक्लियर टारगेट की तकनीकी और रणनीतिक जानकारियों को लेकर भी केवल राय दे सकते हैं। CDS को सुरक्षा समिति का स्थायी सदस्य होना इसमें अनिवार्य है। चलिए अब जानते हैं कि विदेशों में CDS की क्या स्थिति है। पहले सबसे पहले जानते हैं अमेरिका के बारे में। यूएस में Joint Chief of Staff Committee CJCSC का चेयरमैन का पद हमारे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के पद के बराबर है। यह अमेरिकी सरकार को सेना से समस्त गतिविधियों की जानकारी देने के साथ सेना और सरकार के बीच तालमेल का काम करता है। वर्तमान में General Joseph Dunford Joint Chief of Staff Committee यानी कि CJCSC के चेयरमैन हैं। अब बात करते हैं ब्रिटेन। ब्रिटेन में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है, जो रक्षा मंत्री और प्रधानमंत्री का प्रमुख सुरक्षा सलाहकार भी होता है। वर्तमान में इस पद पर general sir Nick Carter chief हैं। अब जानते हैं चीन के बारे में। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी की देखरेख Joint Staff Department of the Central Military Commission करता है। इस डिपार्टमेंट को कमांड सेंट्रल मिलिट्री कमीशन द्वारा मिलता है, जिसके वर्तमान में प्रमुख जनरल ली जोउचेंग हैं।